हेलो दोस्तो सू स्वागतम आप सबका स्वागत है मेरा नाम है अरुन और आज की वीडियो जो है वो बहुत जादा इंट्रेस्टिंग होगी इवन कुछ लोगों के मुँँ में पानी भी आ सकता है क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ सैलरी के बारे में देखें जब भी कोई भी कहीं पर भी अगर जोब करने जाता है तो उसके दिमाग में क्या चीज़ आती है मुझे लगता है कि तीन चीज़ आती है कि पहला पैसा अच्छा मिल जाए दूसरा इज़ज़ डंकी मिल जाए और भहिया काम आराम से निकल जाए तो अगर आप ऐ सेलरी भी बहुत अच्छी है तो कितनी सेलरी है इसके बारे मैं मैं आज डिटेल से आपको बताऊंगा मैं आपको बताऊंगा कि कितनी सेलरी आपको मिलेगी तो मैं आपको बताऊंगा कि आपकी ग्रोस यानि कि नेट सेलरी कितनी है और भहिया कट पिट के आपके हाथ में क इसलिए आपको ट्रटर की आवाज सुनाई दे रही होगी इसलिए उसको ignore मार देना ठीक है अब मैं आपको मैंने देखो पूरा बोर्ड के अंदर उपर लिख दिया है आपको बहुत ही आसान तरीके से समझाऊंगा आप समझ जाएंगे कि जब आप सब इंस्पेक्टर बन ज जाएंगे चाहिए दिल्ली पुलिस में या फिर किसी भी सिए पेव की फोर्स में तो आपको लमसम इसी के अकोडिंग आपको पैसा मिलेगा थोड़ा बहुत उपर नीची होगा क्योंकि आलग-अलग फोर्स में थोड़ा बहुत फेर बतल होगा लेकिन आप इसी के इर्द बहुत है तो ठीक है तो मुह में पानी मत लेके आना पहले दिहान से पूरी वीडियो देखना और जैसी आपको वीडियो अच्छे लगे तुरन तभी लाइक कर देना ठीक है देखिए आपने नोटिफिकेशन में भी देखा होगा नहीं देखा तो मैं आपको बता जेता और आप कभी भी अपनी सेलरी निकाल सकते हैं कभी भी घर बैठे इतने आसान तरीके समझाओंगा देखिए स्टार्टिंग किसे और यह 35,400 रुपे से तो यह आपका क्या है बेसिक पे मैंने लिख दिया 35,400 रुपे कहां पॉइंट लग गया बताओ 35,400 रुपे ठीक है आ लेकिन अभी 17% है तो इसका आप 17% निकाल लो आप सब त्यारी कर रहे हैं मैथ आपको अच्छे से आता है इसलिए कोई बहुत बड़ा रोकेट साइंस नहीं बता रहा हूँ इसका आप 17% निकालेंगे ना तो यह आएगा 6018 यह आपकी सैलरी में एड हो गया इसके अलावा TPT 3600 रुपे है यह TPT जो शहर होते हैं उसके मताबिक कम जादा होता है लेकिन जहां तक मुझे ऐसा लगता है कि जैसे दिल्ली की जब आगर आपका DP में हो जाता है आप दिल्ली में ट्रेनिंग करेंगे इवन हैदराबाद में चेन्नी में आपकी ट्रेनिंग आगर होती है तो वो A class ET है X class ET है तो वहाँ पर TPT 3600 रुपे मिलता है अगर आप C class ET में जाएंगे तो शायद रुपे कुछ हो जाएगा इसलिए लेकिन हम 3600 रुपे मानते हैं क्योंकि आदिकतर जो ट्रेनिंग होती है वो ऐसे बड़े बड़े शहरों में होती है तो 3600 रुपे आपको 17% आप कितना चल रहा है 17 तो यह 17% हो गया तो यह 612 रुपीज हो गये इसके अलावा 100 पलाउंस मिलता है 100 पलाउंस कपड़े दोने के लिए आपको जो साबुन का लाउंस मिलता हर मेने वो है तो 45 रुपीज है फिर अगला है C.O.R. Coast of Russian आप जो खाते हैं उसका पैसा भी आपको आलक से सरकार देती है क्या मज़ेदार बात है ना तो यह आपका कुछ 117 रुपे 30 पैसे चल रहा है इस वक्त इतना चल रहा है तो इतने को अगर आप 30 या 31 से मल्टिप्लाई करेंगे क्योंकि जैसा महिना आएगा तो आपका लंसम 3636 या इसे के आसपास आएगा व आप लिजे मार्च है तो 31 का महिना है अप्रेल है तो 30 का महिना है तो उसको आप उतना से गुणा कर दीजे वह लंसम आपके पास समांट आ जाएगी तो यह आपका टोटल कितना हो गया देखो 49311 इतना पैसा आपका बन गया यह सार आपको पैसा मिलेगा तो टोटल कितना हो गया 49311 अब उसके बाद कट होती यह आपकी मतलब आपकी ग्रोस सेलरी हो के कितनी बड़ी बात है आप गये ट्रेनिंग करने के लिए और आप 50,000 के मालिक बन गये या मालकिन बन गये है ना कितनी के मज़ातार बात अब मैं आपको बताता हूँ कि मालक lisaic can tell situation अपन्प्षक Guy इना तो हर मेने सरकार आप से थोड़ा वहत लेती है उससे थोड़ा जादा मिला देती है और फिर वह र्मिने जुरता उसका भी 10% लेती है, तो 10% of DA, यानि कि 601 रुपे 80 पैसा, तो इसको मैंने राउंड ओफ कर दिया, तो यह 4142 यह आपसे लिये जाएंगे, हर मेने लिये जाएंगे, और जैसे जैसे आपका DA बढ़ेगा, या फिर basic बढ़ेगा, तो वैसे वैसे आपका tier 1 भी बढ़ता जाएगा, या आद रखना, और professional tax, यह शहर शहर की बात है, जैसे हैदराबाद है, और इमफाल वगेर है, वहाँ पर शैद professional tax 200 रुपे है, कई जहेंगे नहीं है, तो नहीं है तो आप 200 रुपे बचा लेंगे, आगर होंगे, तो आपको 200 रुपे देने होंगे, तो देखिए, total आपका कितना हो गया, 4, 3, 7, 2, इन सब को जोडने से, 30, 4, 1, 4, 2, और 200 इतना, और जो आपको cost of ration, 3, 6, 3, 6 मिला था, तो जब आप training करेंगे, तो वहाँ पर जब आख खाएंगे, तो मैंने इन दोनों को जोड़ा, तो 7, 3, 7, 2 आया, इसके अलावे छोटे मोटे हैं, जैसे CWF fund है, इसके अबारे मैं details बताऊंगे, जो हर 3 मेने या 6 मेने में करता है, उनकी बहुत minimum cutting है, इसलिए उसको मैंने थोड़ा बहुत अभी ignore किया है, तो टोटल आपको gross salary मिली 49311, और आपकी cutting कितनी होगी 7372, तो आपके पास in hand कितनी आई 41939, तकरीबन 42,000, यह आपकी बुढ़ापे की है, यानि बुढ़ापे में आपको मिलेगा, यह भी बहुत अच्छी चीज है, अभी कहना नहीं चाहिए, लेकिन बहुत अच्छी चीज है, वक्त आने बर बताऊंगा कि क्या है, तो यानि कि यह आपकी saving है, हाँ यह आपका खर्चा है क्योंकि आप खा रहे हो भाई, यह आपका खर्चा है, तो यह saving है जो आपको बाद मिलेगी, और इस हिसाब से आपकी in hand आई 42,000, मैंने इसमें एक चीज नहीं बताई, जो मैं आपको सिर्फ अभी बता रहा हूँ, ऐसे मैंने इसमें नहीं लिखा, क्योंकि अभी तक यही process चल रहा था, लेकिन आभी कुछ शायद पिछले साल से, या उसे पिछले साल से अभी एक amendment आया है, कि अभी आपको HRA भी मिलेगा, अभी तक training में HRA नहीं मिलता था, पर आप बोल रहे हैं कि अगर training में आगर आप आते हैं, तो आपको HRA भी मिलेगा, हRA और वैसे हम उसको CHRA भी कह देते हैं, तो यह HRA उट जोड लीजेगा, हRA, यह HRA कैसे होता है, यह भी CT के उपर depend करता है, X class ET है, Y class ET है, यह Z class ET है, तो X class ET होगी 24%, फिर उसे कम 12% और 8%, कुछ इस तरह का ratio है, तो उसको आप उट जोड लीजेगा, 24 या 12 या 8, इसको आप जोडेंगे, या इसका basic पेगा, बेसिक के में 24% और जोड लेना, तो यह आपको अभी मिलना शुरू हो जाएगा, तो आपका थोड़ा बहुत और पैसा बढ़ जाएगा, यानि कि 45,000 तक शायद आपका, लंसम आपका आजाए in hand, और gross salary तो और जाद आजाए, इस जोग को, 20 क्या कोई भी करना चाहिएगा, बस क्या करना है, मैनत करनी है, paper first clear करना है, फिर दोड़ भाग क्लिक वो उसको clear करना है, और फिर paper two clear करना है, हो गया काम, paper one, paper two, के base पर आपके merit बनेगी, और जितना आपके number आएगे, उस हिसाब से आपको force मिल जाएगी, बहुत ही minimal काम है, इतना कोई बड़ा rocket science नहीं है, और अगर आपको इतना अच्छा पैसा मिल रहा हो, 49,000 प्लस हारे, 49,000 प्लस हारे, तो भाईया, कोई नहीं करना चाहेगा job, नहीं करना चाहोगा अब भी job, अरे मेहनत कर लो यार, अच्छी vacancy आई हुई है, वर्दी पैनने को मिल रही है, और क्या चाहिए, ऐसी में बहुत अच्छी अच्छी बाते आपको ले करके, आपके सामने ले करके आता रहूँगा, ऐसे CCP होगी, जिससे कि आपको motivation मिलेगा, ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही, वीडियो अच्छी लगी, लाइक कर दो यार, शेर कर दो, किसका इंतजार कर रहे हो, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार, वो जब बैल आइकन उसको प्रेस कर देना, ताकि इस चैनल पर कैसी भी वीडियो अपलोड़ो, आपको जुरूर मिल जाए, ठीक है, तो बस आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए, जै हिंद, ये मेरी बेटी का हाथ आ गया, जै हिंद, जै बारत, जै हरे अना,